नमस्कार दोस्तों मैं हुआ आपका अपना अमित बाबा दोस्तों आज हम अपने बगीचे में आया हैं मेरी पिछले साल भी आम वाली बगीचे में विलोग आया था आम के सीजन में आज मैं फिर से पूना एक और ब्लॉग वीडियो लेके आ रहा हूँ आप सब के लिए आमो वाली बगीचे में मेरी फैमली के साथ क्योंकि मेरा घर और मेरा बगीचा आज पास में ही है तो हम सब आयें आज आम तोड़ने के लिए अपने बगीचे में क्योंकि अचार का टाइम हो गया है अचार बनने का सीजन चाल लूँ है अभी कच्छे आम मिल जारे नहीं तो दस पंदरा दिन बाद फिर पके आम हो जाएंगे आम गद्रा हो जाएंगे तो जब गद्रा हो आम को अजिए ओगीचे में पिर मिलाते हैं अपने बगीचे से और इस भार फसल कैसे आईए दिखाते हैं आपको लेट्स प्रिविएस वीडियो में मैंने असा जिकर किया था हमारी फैमिली पांच के पूरी हो गई है कि आप लोग प्यारा अश्रवाद बरसाते रहे हमें और भी सफरते करना है चलिए हम आपको दिखाते हैं बगीचे में इलियो भाईया पकड़ो लगई अतूड़ो आम पकड़ो यार पकड़ो इसको हाँ ये पकड़ो यहां से ये बात अब सही है अभी तुम्हें दिखेंगे आम जल्दी तल्दी तोड़ो भाईया देख रहे हैं दोस्तों देख रहे हैं आपको आम अचार को आम तोड़ा जा रहा भाईया यह हो काई कि आम गद्रा जाएंगे ना फिर बेकार हो जाएंगे तो आम गद्रा है उससे पहले तोड़ा जा रहा है और यह देखो आपको दिखा रहा हूं मैं हाइवे का व्यू जो हमारे बगीचे से जुड़ा जुड़ा है ना हाइवे है बाराइस टू जमना आगा आप सब को दिखा पा रहा हूं मैं यह जूम करके मैं अभी आपको आम दिखाने की कोसिस कर रहा हूं यह देखिया हम लटक रहे ना पेड़ों से बहुत ही प्यारे आम लग रहे हैं बहुत ही सुन्दर लग रहे हैं और हाँ बगीचे आपको कैसा अगर आप जरूर हमें कमेंट में बताना और देखो देखो अभी मैं आपको और भी दिखाना हूं यह देखो बच्चों ने डाल रखका जूला पेड़ों में घर के कपड़े से कपड़े वाला जूला है और यह रही हमारी नटकट गर की सबसे बड़ी सैतान लड़की कहत अधाकाद है ना कि घर में छोटी कि आने साय्तान ना हो तो वेकार है, जा बैसे वह कि अधेजित है अश्तर है आधाट है की कैसी सोउझ है इसमौल में कंवा है कि जो 170 का नौन मिल्ट休, प्रेंग पंच्छाइजु जुद और अनल है कैसा आप लोग कैसा हो एसे कैसा आप लोग चैनल को सब्सक्रेब जो और वीडियो पाँ से तकना पूरी लेखना वीडियो को कुछ है क्यों जो पूर जो जो तो क्यों। देखे दुस्त पर नट कर दॉपने। आए ता सिंट फ्रॉपक रहे हैं इस था सीप्र है इस सीप्र को अग्याइन का प्रस्रेंब ने इसे बिया से पाउस को जिसको और देविए चलते हैं आगे अपने वगीचे से और भी रोरू काणते हैं कि देख आप लोग तरह तरह क्याम है हमारे बगीचे में छोटे बड़े खटे मीठे गाइज यह रहा बगीचे का नजारा दोस्तों सोच रहा हूँ इस बार थोड़े बड़े बाल रखने के लिए क्योंकि पिछली बार जब आम का सीजन था तो हमारे बाल छोटे थे और मैंने अपने बालों को लेके एक वीडियो भी बनाई थी इस बार सोच रहा हूँ थोड़े बड़े बाल रखने के लिए आप स ये दोस्तूं हमारे बगीचे से एक दम पास से ही जुड़ा-जुड़ा fig कि हमारे जन्पद का जब है कि बाहराइज टू जम नहां रोड है कि हाइवे कि जुकि हमारे बगी जिस एक दम जुड़ा-जुड़ा है अब सब देख पार एक दम साफ कि और यह देखिए आम कि मैं जूम करके कोशिश कर रहा हूं दिखाने की कि दिखा आप ना मिद्वें दोस्तों हम अपने वगीचियंचे में हैं आप आप समसे हमारे वीडियो में कंट्षिन बने रहे हैं कि हम अज अब आपने वगीचे में भुमाएंगे आपको कि अब सबहर्वे कमेंट के जरूर हमें बताएं कि वीडियो कैसी लगी आपको और हमारा बगीचा कैसा लगा आपको क्योंकि हमें आप सब की कमेंट्स के इंज़ार होंगे और आपकी कमेंट्स से हमारा उत्सा वर्धन होता है दोस्तों वीडियो को फुल वाच कीजिए और हमारे बगीचे आम वाली बगीचा का ये फुल वीडियो देखिए प्यार दीजिए, लाइक करिए, कमेंट करिए तब तक के लिए नमस्कार हरहार महादेव फिर मिलेंगे अगली वीडियो में लवीवाल